दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने वाले डेपिन रिटार्ड टैबलेट के बारे में, जो कि जाइडस कैडिला द्वारा बनाया जाता है। इसमें Nifedipine twenty एमजी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस लगभग फिफ्टी सिक्स रुपीज़ है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं इसकी यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं डेपिन टैबलेट के यूजेस के बारे में। डेपिन टैबलेट का इस्तेमाल हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में किया जाता है। डेपिन रिटार्ड टैबलेट जो कि आपके ब्लड वेजल को पतला बना के काम करता है, जिससे आपके ब्लड फ्लो आसानी से हो सके। ये आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है और भविष्य में स्ट्रोक, हार्ट अटैक, किडनी में समस्याएं होने के जोखिम को कम करता है। इस दवा से होने वाले ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती। अब जानते हैं prevention of angina, heart related chest pain के बारे में। डेपिन रिटार्ड टैबलेट जो कि आपके ब्लड वेजल को आराम देता है, जिससे आपका ब्लड इजीली फ्लो हो सकता है। इसका मतलब यह है कि आपके हड्डी तक अधिक आसानी से ऑक्सीजन पहुंचती है और सीने में दर्द, एंजाइना होने की जोखिम कम हो जाती है। पहले से हो रहे सीने में दर्द के इलाज के लिए इस दवा का इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। इसका इस्तेमाल एंजाइना अटैक की फ्रीक्वेंसी को रोकने या कम करने के लिए किया जाता है। अब जानते हैं हार्ट अटैक एंड स्ट्रोक से बचाव के बारे में। डेपिन रिटार्ड टैबलेट जो कि आपके ब्लड प्रेशर को कम करता है, जिससे आपके ब्लड को फ्लो करने में आसानी हो जाती है। इस दवा को असर होने के लिए नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। अब जानते हैं स्ट्रोक की रोकथाम के बारे में। डिपिन रिटार्ड टैबलेट जो कि आपके स्ट्रोक की रोकथाम रिस्क कम करता है, यह आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में मदद करता है और आपके दिल के लिए आपके शरीर में चारों ओर रक्त पंप करना आसान बनाता है, जिससे आपके स्ट्रोक होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अब जानते हैं डेपिन टैबलेट का इस्तेमाल साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। डेपिन के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे चक्कर आना, थकान जैसे लक्षण शामिल है। आप जानते हैं डेपिन टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। इस दवा की डोज और डोज की टाइमिंग के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। इसे इस्तेमाल करने से पहले दिशा निर्देशों के लिए लेबल देखें। डेपिन टेन टैबलेट को आप खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि एक फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। अब जानते हैं डेपिन टैबलेट किस प्रकार काम करता है। डेपिन टैबलेट एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है। ये हार्ड हाई ब्लड प्रेशर में ये प्रेशर को कम करने के लिए रक्तवाहियों को आराम देकर और ब्लड प्रेशर को सामान्य करती है। इससे शरीर में रक्त को प्रवाह में सुधार होता है। शरीर में बेहतर ब्लड फ्लो हार्ट पर कार्यभार को कम करके हार्ट की मांसपेशियों को आराम देता है, जिससे आपका हार्ट अटैक में हार्ट अटैक नहीं आता। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। इसे हर दिन एक निश्चित समय पर ही ले, जिससे आपको याद रखने में आसानी होगी। इससे आपकी चक्कर आना, बेहोश होकर गिर जाने की संभावना कम करने के लिए अगर आप बैठे या लेटे हैं तो धीरे धीरे उठे। इससे टखने या पैर में सूजन हो सकती है। सूजन को कम करने के लिए बैठते समय अपने पैरों को ऊंचाई पर रखें। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।